दस हजार रुपया रोकड़ा? हाय राम।
सिर्फ दस हजार रुपये बाय, किसी से उधार दिला देना।
ये लो अपने दस रुपए।
जीते रहो बेटा, ईश्वर तुम्हें तंदुरुस्ती दे।
मुझे क्यों दुआएं देती हो, अपने बेटे को दो जिसने।
नमस्कार दोस्तों, आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे ऐसी अदाकारा से जिन्हें आपने कई सारे फिल्मों में माँ, नानी, चाची, मौसी और नौकरानी की भूमिका में देखा था। ऐसे कलाकार की पहचान नाम से तो होती नहीं, लेकिन निभाए गए किरदार से उन्हें भी सैकड़ों सितारों के बीच चमकने का मौका मिलता है। और इस अदाकारा का नाम है Maher Bano.
मैं तो अच्छी हूँ बेटा, पर तेरे घर की हालत देख, बच्चे भूखे मर रहे हैं, तेरी बीवी को टीबी हो गई है।
तो तू मुझे यहाँ क्यों उठा लाया?
अरे मेरी बहन की हालत खराब है, तुम गालियाँ बाद में देना।
शाबाश। तुम यहाँ खड़े खड़े क्या देख रहे हो?
Maher Bano को अगर आपने नहीं पहचाना हो तो एक बार आपको अमर प्रेम फिल्म याद करनी पड़ेगी। इस फिल्म में पुष्पा उर्फ शर्मिला टैगोर पति का अत्याचार सहकर अपने मायके लौटती हैं तो माँ भी उस पर इल्जाम लगाने लगती हैं। उसके बाद पुष्पा पर चोरी का झूठा आरोप लगता है, तब भी माँ अपनी ही बेटी को दोषी मानती है और घर से बाहर निकाल देती है।
नीच कहीं की बेशर्म, बता इसके देवर से कितने पैसे लिए है तूने और क्यों लिए? गरीबों का मान तो इसने रख लिया जो हम में रहने आ गई।
चांद सूरज की जोड़ी है। अरे गोरी जल्दी से घूंघट निकालते दुल्हन।
अब आपको पता चला होगा पुष्पा की माँ का किरदार निभाने वाली उस जूनियर आर्टिस्ट का नाम है Maher Bano. ये बात भी सच है कि बाकी हजारों जूनियर आर्टिस्ट की तरह Mehar Bano की जानकारी जुटा पाना किसी भी फिल्म इतिहासकार के लिए चुनौतीपूर्ण विषय होता है। ऐसे में जब हमारे चैनल के दर्शक श्री राहुल कुमार जी ने Mehar Bano की फिल्मोग्राफी बताई तो हमें इस बेहतरीन अदाकारा के विषय में बाकी जानकारी खोज निकालने की इच्छा होने लगी। दो हफ्ते तक अलग अलग फिल्म इतिहासकार से बात करने के बाद हमें उनके बारे में प्रस्तुत जानकारी मिली है।
अरे कुंदन, अब कोई काम काज देख, पढ़ाई लिखाई भी छोड़ के तुझे दो साल हो गए हैं। तुम भी अपना सूद कुछ कम करो ना, लोग तुमसे भी लेते रहेंगे।
अरे जेठा की माँ, मैं सूद कम करके नहीं क्या कर।
Mehar Bano को कुछ फिल्मों में Mehar Bano इस नाम से भी क्रेडिट मिला है और इसी नाम से अलग अलग फिल्मोग्राफी की लिस्ट भी मिली है। हमारी पूछताछ में पता चला कि ये Mehar Bano नाम से जितनी भी फिल्मोग्राफी है वो सब एक ही इंसान की है। और जब 80 के दशक के दौरान Mehar Bano पर जूनियर आर्टिस्ट का धब्बा लगाया गया तो लोगों को पता ही नहीं था कि Mehar Bano 30 के दशक की Side Actress थी। Kanak Kanta, Bansari Bala, Mirza Sahiban, Shattered Hopes, Bahadur Beti, इन साइलेंट फिल्मों में Mehar Bano ने अभिनय किया था। उसके बाद बोलती फिल्मों का दौर शुरू होने के बाद उन्होंने माँ वाले किरदार निभाए। उनकी फिल्मोग्राफी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फिलहाल आपको ये बता दूं कि Mehar Bano का जन्म 3 फरवरी 1904 को मुंबई में ही हुआ था उनकी शादी 1919 में एक ऐसे इंसान से हुई थी जो उस वक्त थिएटर कंपनी में टेक्नीशियन के रूप में काम कर रहे थे। उनका जीवन अच्छी तरह से बीत रहा था, पर एक दिन उनके पति गुजर गए और बच्चों के पालन पोषण के लिए उन्होंने अभिनय करना शुरू किया। Maher Bano पूरी तरह से अनपढ़ थी, बिना स्क्रिप्ट देखे उन्हें अभिनय करना पड़ता था। साइलेंट फिल्मों के युग के आखिरी चार साल तक उन्हें अभिनय करने में कोई परेशानी नहीं आई, लेकिन बोलती फिल्मों का दौर उनके लिए नहीं था, इसलिए उन्होंने अभिनय छोड़ दिया और बाकी छोटे बड़े काम करने लगी।
अरे बहरी सुनती है?
क्या है नानी?
कौन चिल्ला रहा था? राजू है ना मुआ?
राजू? वो मुआ यहाँ आकर क्या करेगा नानी?
राजू की आवाज मैं कोसों दूर से पहचान सकती हूँ। राजू यहाँ मुआ।
पर फिर भी उनके घर का गुजारा नहीं हो रहा था, इसलिए वो दोबारा फिल्म स्टूडियोज में जाने लगी और बतौर जूनियर आर्टिस्ट काम करने लगी।
तुमने बुलाया था मामी? हाँ, इतनी देर कहाँ गई थी? उस घर में पढ़ने गई। वो तो समझी, मगर सवेरे का समय, घर का सारा काम पड़ा है, मैं अकेले क्या क्या करूँ?
आपको ये भी बता दूं कि Maher Bano 1980 तक काम करती रहीं और 30 अक्टूबर 1985 में उनके निधन के साथ उनकी अनसुनी कहानी भी गुमनाम हो गई। उनकी आखिरी रिलीज फिल्म अमिताभ बच्चन की बेमिसाल थी, जिसमें उन्होंने राखी की नौकरानी की भूमिका निभाई थी।
मेम साहब घर में है? है। उनसे कहो कि नंदिनी मल्होत्रा आई है।
कितनी दुख की बात है ना, एक Side Actress को जूनियर आर्टिस्ट बनकर मरना पड़ता है और इंडस्ट्री में ऐसे भी लोग हैं जिन्हें अभिनय तो आता नहीं, लोगों ने सुपरस्टार बना के रखा है। हमारे चैनल Hindi Radio ने हमेशा से इन कलाकारों की खो चुकी पहचान याद दिलाने का प्रयास किया है। इस कोशिश में आप जैसे दर्शक हमें सब्सक्राइब करेंगे, बस इतनी सी ख्वाहिश हम रखते हैं। धन्यवाद।